आप देखनी महोँ हवार मैं हूँ आपके साथ काज़र धाकूर। प्रशांद किशोर यानि पीके जिनको राजनीती कार रननीती कार कहा जाता है जो कि चुनाओ के लिए रननीतिया बनाते हैं। कई पार्टियों के लिए अब तक रननीती बनाने का कार कर चुके हैं। लेकिन हाल ही में हुआ यह है कि प्रशांद किशोर से सवाल पूछा गया बाल में की नगल से चुनाओ को लेकर तो प्रशांद किशोर इस पर भरके हुए नसरा है। दरसर प्रशांद किशोर ने कहा कि मैं जब चाहू तब सांसर बन सकता हूँ, जब चाहू तब मैं चुनाओ जीत सकता हूँ, मैं जब चाहू लोग सभा जा सकता हूँ, जब चाहू राज्य सभा जा सकता हूँ, यह सब कुछ मेरे हाथ में है। और उन्होंने तो यहां तक कह दिया कि चाहे मुझे Congress टिकेट दे या फिर बीजेपी टिकेट दे या फिर कोई भी पार्टी टिकेट दे मैं जीत कर ही आऊंगा और ऐसा नहीं है कि मैं वालमी की नगत से ही चुनाव लगू तो वहीं से जीतूँगा यहां का तो कोई सवाल ही मैं जिस भी राज्य से चुनाव लगू वहां से जीतूँगा चाहे वो सीट बिहार की हो या फिर वो सीट पश्यमगाल की हो कहीं की भी वो सीट हो मैं जीत कर आऊगा लेकिद अभी मेरी सांसर बनने की कोई इच्छा नहीं है यहां पर प्रशान किशोर ने सबसे बड़ी बात कहीं वो यह कहीं कि अभी मैंने जो शुरुआत की है वो बिहार को सुधानने की अभी जो बेड़ा उठाया है वो बिहार की व्यवस्था को सुधानने का उठाया है क्योंकि जैसी बिहार वे सिती है वो सुधा जाए बिहार विकास के पत पर आगे चले यूवा परेश यहां हूं तब सांसत बन सकता हूं यह बहुत बड़ी बात प्रशांत किशोर की तरफ से कही गई यह देखिए और क्या पुछ था है वह हम आपको बता देते हैं यहां पर प्रशांत किशोर ने यह भी कहा कि 2017-18 में ही घोषिक कर दिया था कि अगले 10 साल होता ना लोकसभा ज जाना है नहीं राज्य सभा जाना है अपी अपने टार्गिट को पूरा करना देखिए बिहार में पिछले 18 महीनों से पैदर चल रहा हूं और कोई दल रही है यही वजा है कि बिहार में एक दिन में दल बन जाएगा उन्होंने यहां तक बोल दिया कि बिहार एक ऐसा राज पी नहीं है अभी जो मेरा अभियान है वो बिहार को सुधानने का है और मैं इसको करके रहूंगा यही वजा है कि बान में की नगर से चुनाव लगने को लेकर जब प्रशांत किशोर से सवाल पूछा गया तो इसी पर भणके हुए नजर आए क्योंकि अभी प्रशांत कि कोई दर्चस भी रही है अपने रणनीतिया बनाते हुए देखा होगा कई पाटियों के लिए रणनीतिया बनाते हो प्रशांत के शोर को देखा होगा लेकिन चुनाव लगने के लिए अभी साथ मना कर दिया है आने बारे दस साहों तक ना तो लोक सभा और ना ही राज् कर देखा हो एाज